नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में CTET पेपर एक में इतने फीसदी अभ्यर्थी हुए सफल। परिवहन विभाग ने speed meter को लेकर दिए ये निर्देश। दानापुर और बेंगलुरु के बीच ट्रेनों के फेरे बढ़े, दरभंगा को मिला रेलवे का तोहफा। नियोजित शिक्षक 2 अक्टूबर को करेंगे Satyagraha. बाबर आजम की बादशाहत को खत्म कर सकते हैं शुभमन गिल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। परिवहन विभाग ने speed meter को लेकर दिए ये निर्देश। परिवहन विभाग के द्वारा सभी अधिकारियों को दिशा निर्देश देते हुए कहा गया है कि अब राज्य में चलने वाली गाड़ियों में speed meter चालू न रखने वाले वाहन मालिकों से डीटीओ एवं एमवीआई नियमानुसार के तहत जुर्माना वसूले जाएं। बता दें कि विभागीय समीक्षा में यह पाया गया है कि 70% लोगों की गाड़ियों में speed meter खराब होता है, जिस कारण चालक ओवर स्पीड में गाड़ी चलाता है और सड़क दुर्घटनाओं की संख्या में बढ़ोतरी होती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी प्रकार की सड़कों पर वाहनों के प्रकार के लिए स्पीड लिमिट निर्धारित कर दिया गया है। ऐसे में इसका प्रचार प्रसार करने के लिए सभी जिला परिवहन पदाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि बस मालिक के साथ बैठकर इसकी जानकारी दे, ताकि तेज रफ्तार से चलने वाली गाड़ियों पर पूर्ण रूप से अंकुश लगाया जा सके। Patna AIIMS में Senior Nursing Officer व Tutor के एक पदों पर होगी सीधी भर्ती। All India Institute of Medical Sciences Patna के द्वारा Senior Nursing Officer के 127 और Tutor के 20 यानी कि कुल एक पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। ऐसे में इच्छुक अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे 1 अक्टूबर 2023 से AIIMS की आधिकारिक website aiimspatna.edu.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन भर्ती विज्ञापन प्रकाशित होने के 15 दिनों तक किए जा सकते हैं, यानी कि इस हिसाब से अभ्यर्थी 10 अक्टूबर 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो नर्सिंग ऑफिसर पद के लिए अभ्यर्थी को बीएससी नर्सिंग पास होना जरूरी है। वहीं इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए इच्छुक अभ्यर्थी जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। नियोजित शिक्षक 2 अक्टूबर को करेंगे Satyagraha. बीते दिन मुख्यमंत्री nitish kumar के कैबिनेट बैठक को लेकर ऐसी चर्चा की जा रही थी कि कैबिनेट के बैठक में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के फैसले पर मुहर लगाया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिससे कि अब नियोजित शिक्षकों को कैबिनेट की बैठक से निराशा हाथ लगी है। ऐसे में अब आगामी 2 अक्टूबर को आगामी रणनीति के तहत विद्यालयों में शिक्षकों का अनशन कार्यक्रम प्रस्तावित है। बिहार टीईटी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश संयोजक राजू सिंह के द्वारा कहा गया है कि सरकार के द्वारा प्रशिक्षण की अनिवार्यता को पूरा करने के लिए शिक्षा विभाग के द्वारा यह कोर्स करवाया गया था, लेकिन कुछ शिक्षक एक और दो पेपर में असफल रहे और दोबारा उसकी पूरक परीक्षा आयोजित नहीं की गई। इसके कारण काफी संख्या में शिक्षक आर्थिक और मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं और कई जिलों में और प्रशिक्षित रह गए शिक्षकों की सेवा से बर्खास्त कर दिया गया है। ऐसे में पूरक परीक्षा को सरकार जल्द से जल्द कराए।
सुबह सवेरे अचानक विकास भवन पहुंच गए सीएम नीतीश। इन दिनों बिहार के मुख्यमंत्री अचानक से कहीं भी पहुंचकर सभी को चौंकाने का काम कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज यानी कि मंगलवार को सुबह सवेरे नीतीश कुमार अचानक विकास भवन पहुंच गए। जैसे ही इस बात की जानकारी वरीय अधिकारी को मिली, वे दौड़े दौड़े विकास भवन पहुंचे। वहीं वहां से निकलने के बाद सीएम नीतीश विश्वेश्वरैया भवन पहुंचे, जहां पे उन्होंने निरीक्षण किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले बीस सितंबर को सीएम नीतीश अचानक से सचिवालय पहुंच गए थे, जिसके बाद वहां अफरा तफरी का माहौल हो गया था। वहीं सचिवालय के निरीक्षण के दौरान सीएम नीतीश ने पाया कि कई अधिकारी ऐसे हैं जो समय पर कार्यालय नहीं पहुंच रहे हैं, जिसके बाद उन्होंने कहा था कि वो व्यस्तता के कारण सचिवालय नहीं पहुंच पा रहे थे, लेकिन अब वे नियमित रूप से यहां आते रहेंगे। ऐसे में आज सीएम नीतीश सचिवालय जाने से पहले विकास भवन और विश्वेश्वरैया भवन पहुंच गए। दानापुर और बेंगलुरु के बीच ट्रेनों के फेरे बढ़े, दरभंगा को मिला रेलवे का तोहफा। पर्व त्योहारों को लेकर यात्रियों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से Patna के दानापुर और बेंगलुरु के बीच चलने वाली पांच जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के फेरों में बढ़ोतरी कर दी गई है। बता दें कि जिन ट्रेनों के फेरों में बढ़ोतरी की गई है उनमें गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार पाँच, शून्य तीन दो पाँच एक, शून्य तीन दो चार छः, शून्य तीन दो चार सात, शून्य तीन दो चार एक Danapur S M V V special और गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार छः, शून्य तीन दो पाँच दो, शून्य तीन दो छः शून्य, शून्य तीन दो चार आठ और शून्य तीन दो चार आठ S M V V Danapur special train शामिल है। इसके अलावा रेलवे की ओर से दरभंगा और दौराई के बीच भी एक जोड़ी पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया गया है, जो कि गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच तीन सात और शून्य पाँच पाँच तीन आठ दरभंगा दौराई दरभंगा पूजा स्पेशल ट्रेन सीतामढ़ी, रक्सौल, नरकटियागंज, गोरखपुर, मथुरा, जयपुर के रास्ते से होते हुए दरभंगा से सात अक्टूबर से नौ अक्टूबर तक प्रत्येक शनिवार को और दौराई से आठ अक्टूबर से दस दिसंबर तक सप्ताह के प्रत्येक रविवार को चलाई जाएगी। बता दें कि इस बात की जानकारी पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य सूचना जनसंपर्क अधिकारी यानी कि सीपीआरओ वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई है। दरभंगा AIIMS के निर्माण पर साथ आ सकते हैं केंद्र और बिहार सरकार। दरभंगा AIIMS के निर्माण को लेकर राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच मतभेद जारी है, लेकिन अब दरभंगा सांसद गोपाल जी ठाकुर के द्वारा दिए गए संकेत से अनुमान लगाए जाने लगे हैं कि बहुत जल्द ही दरभंगा AIIMS का निर्माण कार्य शुरू हो सकता है। दरअसल दरभंगा सांसद गोपाल जी ठाकुर के द्वारा कहा गया है कि केंद्र सरकार उसी स्थान पर AIIMS निर्माण करने को तैयार है जो स्थान राज्य सरकार की ओर से AIIMS निर्माण के लिए चयनित किया गया था, लेकिन उससे पहले राज्य सरकार को एक शर्त पूरी करने की जरूरत पड़ेगी। राज्य सरकार को वो जमीन पूरी तरह से समतल कराकर केंद्र सरकार को देना होगा। उन्होंने बताया कि यहां पर केंद्र सरकार AIIMS के डायरेक्टर की भी बहाली कर दी है। बिहार सरकार बस ये एक काम कर दे और गारंटी दे दे कि उन्होंने यह अच्छा से किया है तो केंद्र सरकार वहां AIIMS का निर्माण करवाने को राजी है।
बिहार में CTET पेपर एक में इतने फीसदी अभ्यर्थी हुए सफल। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के द्वारा केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा अगस्त 2023 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें बिहार से कुल चार लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। इसमें से पेपर एक के लिए तीन लाख तो वहीं पेपर दो के लिए डेढ़ लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। ऐसे में आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा के पेपर एक में बिहार से पास होने वाले अभ्यर्थियों की फीसदी सात दशमलव सात छह फीसदी रही, तो वहीं पेपर दो में कुल तीन दशमलव आठ सात फीसदी अभ्यर्थी पास हुए। वैसे अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में शामिल हुए थे और अब तक अपना रिजल्ट नहीं देख पाए हैं तो आप CTET website H T T P S colon slash slash C T E T dot N I C dot in और H T T P S colon slash slash C B S E dot N I C dot in पर जाकर देख सकते हैं। मालूम हो कि बोर्ड के अनुसार अभ्यर्थियों का अंक पत्र और योग्यता प्रमाण पत्र को जल्द ही डिजी लॉकर पर अपलोड कर दिया जाएगा। सामूहिक रूप से इस्तीफा देंगे प्रदेश के पंच सरपंच। पिछले दो माह से अपनी ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर बिहार के पंच सरपंच के द्वारा लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है, लेकिन बिहार सरकार की ओर से अब तक इनके मांगों को लेकर कोई फैसला नहीं लिया गया है। ऐसे में अब बिहार प्रदेश पंच सरपंच के संघ द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को एक पत्र लिखा गया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर उनकी मांगों को लेकर सरकार की ओर से कोई निर्णय नहीं लिया जाता है तो राज्य के सभी पंच सरपंच सामूहिक रूप से इस्तीफा दे देंगे। उन्होंने पत्र में लिखा है कि वर्ष दो हज़ार तेरह में विधानमंडल में मुख्यमंत्री से लेकर अपने आवासीय कार्यालय में वर्तमान पंचायती राज मंत्री मुरारी प्रसाद गौतम तक ग्राम कचहरी के हित में आश्वासन दे चुके हैं। हालांकि कोई सार्थक पहल नहीं हुई। ग्राम कचहरी के निर्देश का अनुपालन चौकीदार तक नहीं करते। उनका कहना है कि अगर सरकार सहयोग करे तो ग्राम कचहरियां कोर्ट का बोझ कम करने में सक्षम है। उन्होंने बताया कि न्याय यात्रा के बाद दिसंबर में Patna में संघ द्वारा विशाल प्रदर्शन होगा और राज्यपाल के समक्ष सामूहिक रूप से त्यागपत्र सौंपा जाएगा। मुजफ्फरपुर में 35 लाख का शराब सहित एक तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला मुजफ्फरपुर का है, जहाँ मुजफ्फरपुर उत्पाद विभाग अधीक्षक संजय राय को मिली गुप्त सूचना के आधार पर जिले के अहियापुर थाना क्षेत्र के भीखनपुर में आ रही उत्तर प्रदेश नंबर के ट्रक के तहखाने से भारी मात्रा में अवैध विदेशी शराब की खेप बरामद की गई है, जिसकी कीमत 35 लाख रुपए बताई जा रही है। इसके साथ ही टीम के द्वारा एक शराब तस्कर और साथ ही मौके से एक मोटरसाइकिल और ट्रक को जब्त कर लिया गया है। वहीं गिरफ्तार हुए तस्कर की पहचान धर्मेंद्र कुमार के रूप में की गई है। फिलहाल इस मामले की जांच पड़ताल जारी है। बिहार के इस जिले में तालाब से निकला 50 किलो का कछुआ। बिहार के बक्सर जिले के डुमरांव अनुमंडल के ब्रह्मपुर स्थित बाबा ब्रह्मेश्वर नाथ मंदिर के सैकड़ों साल पुराने शिव सागर तालाब की उड़ाही के दौरान 100 साल पुराने और 50 किलो से ज्यादा वजनी दुर्लभ कछुए को देखकर सभी लोग हैरान हो गए।
कई लोग इस कछुए का वीडियो बनाने लगे तो वहीं कई लोग उसे लेकर भागने के फिराक में लग गए। लेकिन जैसे ही यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो वन विभाग के अधिकारी कछुए की तलाश में जुट गए हैं। बता दें कि अधिकारियों का कहना है कि 100 साल पुराने कछुए का वजन ही इतना ज्यादा हो सकता है। ऐसे में इस तरह के कछुए को पकड़ना दंडनीय अपराध है। मालूम हो कि कछुआ को पकड़ने पर सात साल की सजा हो सकती है। वहीं इस पर एसआई सुभाष कुमार के द्वारा बताया गया कि नए थाना प्रभारी के द्वारा इस पर चार्ज लिया जाएगा और एफआईआर दर्ज आगे की कार्रवाई की जाएगी। BSSC के तृतीय स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा का रिजल्ट जल्द होगा जारी। Patna हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा बिहार राज्य कर्मचारी चयन आयोग के तृतीय स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट जारी करने को लेकर प्रिया कुमारी और अन्य द्वारा दायर याचिकाओं पर सुनवाई कर निर्णय सुरक्षित रख लिया गया था, जिसे आज कोर्ट के द्वारा सुनाया गया, जिसके तहत कोर्ट के द्वारा इस परीक्षा को चुनौती देने वाली सभी याचिकाओं को खारिज करते हुए मुख्य परीक्षा के परिणाम प्रकाशित करने का रास्ता साफ कर दिया गया है और साथ ही जनहित याचिका दायर करने वाली प्रिया कुमारी पर पचास हजार रुपए का आर्थिक दंड भी लगाया गया है। बता दें कि अधिवक्ता सत्यम शिवम सुंदरम के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि यह परीक्षा 23 दिसंबर 2022 को आयोजित की गई थी, जिसमें परीक्षा का पर्चा लीक हो गया था, जिसके बाद यह परीक्षा दोबारा बिल्कुल सही ढंग से आयोजित की गई। लेकिन इसमें भी परीक्षा खत्म होने के बाद पर्चा लीक होने की बात सामने आई, लेकिन जांच के दौरान इसमें कोई तथ्य नहीं पाया गया। बिहार के इन दो जिलों में लगेंगे सोलर पावर प्लांट। बहुत जल्दी बिहार के बांका व जमुई में सोलर पावर प्लांट लगाए जाने वाले हैं। इसके लिए जमीन की दिक्कत दूर हो चुकी है और एजेंसी को जरूरत के हिसाब से जमीन दी जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि योजना के अनुसार जमुई में 125 मेगावाट और बांका में 75 मेगावाट क्षमता के सोलर पावर प्लांट लगाए जाएंगे। मेरी जानकारी के अनुसार इन दोनों यूनिटों से जून 2024 तक उत्पादन की शुरुआत हो जाएगी। मालूम हो कि जमुई में 500 एकड़ जमीन के विरुद्ध लक्ष्मीपुर अंचल में 231 एकड़ जमीन की निविदा जारी कर दी गई है। वहीं बांका में आवश्यक 300 एकड़ जमीन के विरुद्ध चकाई के गढ़ी तेलवा में 225 एकड़ जमीन की रजिस्ट्री प्रक्रिया पूरी की जा रही है। सीएम नीतीश के एनडीए में आने पर केंद्रीय मंत्री पारस का बड़ा बयान। इन दिनों एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के एनडीए में शामिल होने की खबरें तेज हो गई है। ऐसे में अब इस पर केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय लोजपा के अध्यक्ष पशुपति पारस के द्वारा एक बड़ी बात कह दी गई है। उन्होंने कहा है कि व्यक्ति बलवान नहीं होता बल्कि समय बलवान होता है। समय का इंतजार कीजिए, आगे जो होगा वह अच्छा होगा। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार एनडीए में आते हैं तो उनका तहे दिल से स्वागत किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब से सीएम नीतीश राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आमंत्रण पर जी बीस के आयोजन के रात्रि भोज में पहुंचे हैं, तब से कयासों का बाजार गर्मा गर्म हो गया है। हालांकि इस पर सीएम नीतीश के द्वारा साफ मना कर दिया गया है। बिहार मंत्रिमंडल विस्तार पर नीतीश की न पर अखिलेश सिंह का बयान। बीते दिन सोमवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर पूछे गए सवाल पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया था कि अब कितने मंत्री बनेंगे, अगर कैबिनेट विस्तार को लेकर कुछ पूछना है तो उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से पूछिए। वहीं अब सीएम नीतीश के इस बयान पर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह के द्वारा तंज कसते हुए कहा गया है कि मुख्यमंत्री जितने मंत्री हैं उससे खुश है। उन्होंने कहा कि मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकता जब तक बातचीत नहीं हो जाती है, जब तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो जाता हम इंतजार करेंगे। लगभग राजनीति में कोई शब्द नहीं होता है। उन्होंने कहा कि जो नहीं होने जैसा होता है उसे भी कांग्रेस पार्टी कराती है। बाबर आजम की बादशाहत को खत्म कर सकते हैं शुभमन गिल। भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार बल्लेबाज शुभमन गिल इन दिनों अपने शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। ऐसे में वो पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम के वनडे क्रिकेट में दबदबे को खत्म कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मौजूदा समय में बाबर आजम वनडे क्रिकेट की आईसीसी रैंकिंग में आठ सौ सत्तावन रेटिंग पॉइंट्स के साथ पहले स्थान पर मौजूद है, तो वहीं भारतीय बल्लेबाज शुभमन गिल आठ सौ चौदह पॉइंट्स के साथ इस रैंकिंग में दूसरे स्थान पर मौजूद है। हालांकि ये रैंकिंग ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली जा रही एक दिवसीय श्रृंखला से पहले जारी की गई थी। इस बीच उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते हुए एक मैच में चौहत्तर रन यानी कि अर्धशतक और दूसरे मैच में एक सौ चार रन यानी कि शतक लगाए हैं। ऐसे में उनकी पॉइंट में अब और भी बढ़ोतरी हो गई होगी। वहीं अगर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले जाने वाले तीसरे वनडे मैच में शुभमन गिल रन बनाते हैं तो वो पहले स्थान पर पहुंच सकते हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, गौरव तिलकई, गोनर शर्मा, संतोष राजकिशोर महतो, लक्ष्मी मेहता, अमित कुमार, सुबोध कुमार, कपिल देव शाह, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद फहीम, रवि कुमार राम, जितेंद्र ठाकुर, पवन सिंह, कन्हैया कुमार, सतीश कुमार, नन्नू गोलू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, पर्व त्योहारों के दौरान आपको ट्रेन से यात्रा करने के समय किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।